हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर तो ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, अभी यहाँ पर देखिए, अभी बज रहे थे दोपहर के बारह और अभी बस बच्चे आने ही वाले हैं स्कूल से। और उससे पहले मैं जो है दोपहर में जो टाइम होता है ना खाना बनाने का, मैं वही कर रही थी। तो यहाँ पर थोड़ा सा साग था, तो इस साग को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और अभी मैं यहाँ पर बाहर ही बैठ के इसको काट लूँगी, क्योंकि दो दिन से ना कभी-कभी मतलब अचानक से मौसम ख़राब हो जा रहा है, कभी बारिश हो रही है तो कभी आंधी आ रही है। तो इसके वजह से ना यहाँ पर ना ज़्यादा धूप थी, ना ज़्यादा गर्मी थी और ना ही ज़्यादा ठंड थी, बिल्कुल बहुत अच्छा मौसम था। तो मैं यहीं पे बाहर बैठ के ही इसको साग को काट ले रही हूँ। बहुत अच्छा भी लग रहा था बाहर में। और इस तरह का जो मौसम होता है ना, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है इस मौसम में। तो यहाँ पर बैठकर मैं साग को अच्छे से काट लेती हूँ। और ये जो है ना, ये लाल वाला साग है, तो ये साग जो है ना मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि इसको जब चावल में मिक्स करके खाते हैं ना तो चावल का कलर जो है ना वो पिंक पिंक हो जाता है। तो आ, मेरे दोनों बच्चों को ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये वाली चीज़। तो उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर धीरे धीरे करके ना ये जो मेरे साग है जो उसको मैंने बहुत अच्छे से बारीक काट लिया है और इसको बारीक काटने में ना ये जल्दी बन जाता है और साग तो वैसे भी जल्दी बन ही जाता है। तो यहाँ पर देखिए अभी मैं कढ़ाई चढ़ा दी हूँ गैस पर और बाकी का खाना मेरा बन गया है, बस यही मुझे बनाना है। तो इसको मैं कढ़ाई में डाल देती हूँ। तो पहले इसको मैं ना अच्छे से साग को भून के सॉफ्ट करूँगी और उसके बाद जाके मैं इसमें छौंका लगाऊँगी। तो इसको मैं अच्छे से बार बार चला के और इसका जितना भी पानी है ना, साग में पानी छूटता है नमक डालने के बाद, तो वो सारा पानी सूखने के बाद ना इसको मैं अच्छे से फ्राई करूँगी। सारा पानी जो है इसका, इसको मैं सुखा दूँगी और उसके बाद इसमें मैं छौंक लगाऊँगी। तो किस चीज़ का मैं छौंक लगाऊँगी मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो सबसे पहले ना इसको जो है साग को मैं साइड कर लूँगी और यहाँ पर देखिए मैं ले ली हूँ लहसुन। तो लहसुन को मैं काट लेती हूँ और उसके बाद देखिए इसी कढ़ाई में मैंने साग को साइड करके और सरसों का तेल डाला है और यहाँ पर देखिए लहसुन और हरी मिर्च मैंने ले लिया है। तो सबसे पहले लहसुन और हरी मिर्च को थोड़ा सा हम भून लेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया था और उसके बाद प्याज भी यहाँ पर भून लूँगी मैं। और प्याज डाल देने के बाद ना साग का जो टेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए साग को मैं इसमें ना मिलाऊँगी और उससे पहले प्याज को जो है हल्का सा फ्राई कर लेती हूँ। और और अब जो है साग को इसमें मिला के और बस एक दो बार चलाना है, उसके बाद इसको मैं प्लेट में निकाल लूँगी। तो यहाँ पर जो है वो साग जो है वो बनकर रेडी हो गया है और अभी जो है मेरा दोपहर का खाना सारा बन गया है। दाल भी यहाँ पर चढ़ी हुई है, ये भी बन गई है। थोड़ा सा मैं इसको चालू ही रहने दूँगी ताकि ये देर तक गर्म रहे। तो उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, सुबह मैंने कपड़े धोकर डाले थे छत पर तो यहाँ पर जो बेडशीट है ना ये सूख गया है। तो अभी मैं सोच रही हूँ कि इसको सबसे पहले ले जाकर मैं बिछा देती हूँ और क्योंकि अभी बच्चे आ जाएँगे स्कूल से ना तो फिर वो लोग गद्दे पर ऐसे ही खेलने लगते हैं। तो उससे पहले मैं बेडशीट को बिछा दूँगी ताकि जो रूम है नीट एंड क्लीन लगे देखने में बिल्कुल। तो अभी यहाँ पर देखिए मैं आ गई हूँ रूम में और सबसे पहले जो है मैं बेडशीट को बिछाऊँगी और यहाँ पर जो जो कपड़े सूखे थे वो मैं ले आई थी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं बेडशीट को अच्छे से बिछा लेती हूँ और यहाँ पर ये मतलब ऐसे ना मेरे पास एक्स्ट्रा बेडशीट थी लेकिन ना वो फट गई है और अभी मेरे पास इस रूम के लिए एक ही बेडशीट है। तीन पलंग है मेरे घर में और तीन, चार बेडशीट है मेरे पास। तो इस ये वाला जो पलंग है ना, ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा है तो इसमें ना एकदम बिल्कुल किंग साइज़ का बेडशीट लेना पड़ता है और किंग साइज़ का बेडशीट मेरे पास एक ही है तो इसमें बस किंग साइज़ का ही आता है। तो अभी मैं दूसरा नहीं ली हूँ, अभी एक ही है फ़िलहाल। देखती हूँ अगर टाइम मिलेगा तो मैं मार्केट जाकर और दूसरा बेडशीट मैं लाऊँगी तो फिर ना तुरंत उसको धो के फिर बिछाना नहीं पड़ेगा, हम उठाकर दूसरा बिछा देंगे, फिर आराम से सूखेगा तब एक दो दिन बाद उसको समेट के फिर जब गंदा होगा तब चेंज कर दूँगी। तो उससे ना एक्स्ट्रा बेडशीट रहने से ये आसान हो जाता है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए एक तकिया कवर भी मैंने डाल दिया है और इस बेडशीट बिछाने के बाद ना पूरा रूम ही साफ़ सुथरा लगने लग गया है और बहुत अच्छा देखने में भी लगता है और हम अपने घर को जितना सजा कर रखते हैं उतना ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए इस ट्रंक का जो कवर है ना, इसको भी मैंने धो दिया था तो इसको भी मैं अच्छे से बिछा कर और रख देती हूँ। और इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियोस पसंद आते हैं। Thank you, bye bye.